हिरेन पटेल जी हमारे बहुत ही प्यारे भाई है ये कह रहे है मुन्ना भाई आप पे और फ्री थिंकर पे एक शेर बोलू यार हिरेन भाई इंतजार किस बाकता है बढ़ बढ़ आप बोलू बबड़ बाई ओक शेयरा थाना ही जरार द्से § हाँ सर मौमिन है आप मौमिन कह भी सकते हैं और क्यूं नहीं कह सकते हैं और क्यों नहीं कह सकते हैं ये भी बता यानि उनको कोई अगर परसनल खत्रा नहीं होगा तो ले सकते हैं अगर कोई खत्रा हो सकते हैं 2007 से 2009 तक उनके संपर्ग में था मैंने रोजे रखे हैं मैंने आलम दो याद करा पहले क्या थे यार पहले क्या थे पहले मैं हिंडू ठाथा ओके फिर फिर उन्होंने बोला कि अगर मुझसे शादी करनी है तो मैं एक आलिम हूँ आलिमा हूँ तो मेरे पिता जी मेरे भाई बैन मेरा चेहरा नहीं देख सकते तो अगर आपको मेरा चेहरा देखना है तो आपको मुस्लिम बनना पड़ेगा लगनों में एक बड़ा इन्वेस्टी है मुस्लिम होगा मैं साथी बता रहा हूँ सर भगवान कसम खा के कह रहा हूँ अब तो मेरी माबाब से बात नहीं हो रही थी तो यह जो आलिमा थी पूरी दुनिया में बस तुम ही एक उसको मिले ते मतलब तुम क्या सलमान कान शारुकान जैसे लिखते हो जो इतनी फिडा हो गई थी तुमारे उपर इसके आगे का आगर आप 2011 का बात सुनोगे ना तो फिर मेर अरे लेकिन मैं वही नहीं समझ रहा हूं कि तुमको क्यों फसा रही थी तुमको इस शारुक खान सलमान खान जैसे दिखते हो या नितिक रोसुम जैसे स्मार्ट हो पूरा बात बताओंगा तो पूरा यह आप तैस्टीम खतम हो जाएगा साब बाबु बाई लड़की का चक्टर था ये शुरू कैसे हुआ सार शुरू क्या हुआ कि मैं अच्छली लड़की उसे थोड़ा दूर बागता था तो वो मेरे स्टोर पे आई मैं मोबाईल की मतलब स्टॉप में काम करता था मेरे फोन में रिकोर्डिक कर दो तभ भी सिम् Tig Ray ए मीब दो तो निया सुना हुआ एक रिकोर्डिंग का सोफ्ट वे बहुत Gap में लगा कि यार धूर। बाई बुला उनोंने आवाज खुपशूरत थी कि आप भी अभी दिखे तो कि मैं मुस्लिम दरन ले लेता हूँ अच्छा हाँ फिर अरे ठीक है मैं को यह समझ में नहीं नहीं हारा तुम्हारे अंदर उन्हों दो साल औरे वहले लेकिन तुमारे अंदर उसको क्या नजर आया वह समझना चाहता हूं तुम से प्यार हो गया सिफ्वेग की चक्कर में फियार नहीं गया उसको मेरे को मुस्लिम करना था उसके लिए सुनना के लाओं ओके फिर आगे मैं मैं सिरिस्ली वता रहा हूँ या आप मजाग समझोगे तो पड़ेगा ना हाँ इसा हो रहा है मतलब ऐसा भी होता है अब लोगों को पता नहीं है यह इसा भी होता है मैंने अलम्दव याद किया था अभी मैं भूल गया हूँ थोड़ा त तो आलम दो बुला कि यह बेसिक है अगर रही तुमने यह याद कर लिया न तो तुम्हें एक जगा जाना पड़ेगा नदुवागर के एक एक कालेज है हमारे शिटी में लखनव में तो उसने बुला कि वहाँ जाना पड़ेगा और तुम आलम दो सुनाओगे न तो तुमको वहाँ पे वह सिखा देंगे आगे क्या करना है और फिर जब हम पूरा सीख लोगे तो फिर मैं अपने फादर मेरे दुबई में वह आएंगे सौधी या दुबई कहीं पे थे तो वह आएंगे तो हम फिर पुरा बात कर लेंगे और क्योंकि आलिम्मा से शादी करना बहुत ब मतलब मैं तीवी देखना बंग गया उसना बहला टीवी नहीं देख सकते आप तीवी देखना पाप है और नमाज के समय गाना नहीं सुन सकते मैं ने का ठीक है वही मैं धीरे-धीरे उनकी तरफ बहुत जादा एट्रैक्टेड होने लगा तो चेहरा देखे थे कर नहीं दे अगर आप सुचना कि मेरे लिए बहुत सुन्दर है तो मैं उसको भीकुल अपने दिल से सच्ची होता रहा हूं कि अगर आप सारा होती होगी तो मेरे लिए वही थी उस समय अभी तो खैर आप मैरेट पोसें मुन्ना भाई प्यार में इंसान अन्दा नहीं होता है प्यार में एक अंदा होता है कोई तो यार का जर्वह आयनका ऐसा मामला हो गया था एक अंदा आपा अच्छा इरेन भाई की शायरी आगई फ्री तिंकर तो मुन्ना भाई फ्री तिंकर टू मुन्ना भाई वाइट टाइगर इस गोईंग इंटो अ केव प्लीज मिस्टर मुन्ना मेक मी यूर स्लेव पेलो इस फ्री तिंकर को वाफ रे वाफ मौजमल खिरा बुक की पीडिएफ दीजिये सर नहीं मिल रहा भाई में को भी नहीं मालूम है ये बुक मैं फर्स टाइम सुनाओ ये बुक बहुत सारी किताबे यार कितनी सारी किताबों को आपको पता चलेगा मुझे नहीं मालूम आप गूगल में सर्च करिए देखिए हो सकता है कि आपको मिल जाए साहिल यू दिंट एंसर मैं प्रीविएस सुपर चाइट सर फिर से आप बता दीजे क्या था आपका सुपर चाइट नॉर्मल मेसेज में मैं देख लेता हूँ क्योंकि अगर सब सुपर चाइट में लेना शुरू कर दू तो आदे से जाद टाइम जो है वो उसी में चला जाएगा इस वज़े से मैं सुपर चाइट आपके स्क्रीन के सामने रख देता हूँ ताके आप लोग जो है आपके सुपर चाइट को पढ़ सके ठीक है जैम जिरो जिरो सेंगे मुश्किले सिर उठाएंगी कदम भी लड़ खडाएंगे दोस्त घर अपने पराये छूट जाएंगे घड़ी में इम्तिहानों की कदम जो भी बढ़ाएगा मुश्किल जुक ही जाएंगी मुकदर वो बनाएगा आप सब को दिल से सलाम सर बहुत वह शुक्रिया जैम जिरो जिरो सेंग सर जी भाई आज कल सुबा ट्रेन पकड़ के पन्वेल भी जाना है सर तो फटा-फट अपनी स्टोरी को थोड़ा राप अप करके शॉट में बताईए क्या आखिर हाँ हुआ हाँ तो हुआ ये कि फाइनली एक टाइम आ गया कि मैं नदवा भी गया और नदवा में उन्हें बोला कि भाई आपको जो है अपने परिवार को छोड़ना पड़ेगा और परिवार को छोड़ना पड़ेगा यह फिर पूरे परिवार को मुस्लिम करना पड़ेगा तो मैंने का भाई मेरे पिका जी एक हिंदू रिलिजिन के पुजारी है और वहsay करपाईगे इसा कुछ लिए तो मैंने तो फिर मीन्वाइल मैं एक स्टोर से वोड़ाफोन कर गए कमनी थी, वोड़ाफोन नहीं था तब HR था या हच था, तो उसके कस्टमर केर में काम किया मैंने, तो उसका नंबर मैंने चेक किया, अरे जिस लड़की की बात करहें, आलिमा की बात करहें, तो मेरा फोन दो बज़ है फादर से बात करती है अपने तो मैंने वो नंबर को चेक करा CRM पे डाल के तो फिर पता चला कि उसका एक और बॉइफरेंड है जो उसको धोका दे रहा था जिसका सजा वो मेरे को देना था चारी और शी इस नोट आलिम मैंने उस लड़के को पून गिया उसने बुला कि वो आलिम नहीं है भाई तो वो चारी है कि कि अगर किसी को मुसलमान बना देंगे उसको किसी ने समझाया हुआ कि इंदु को मुसलमान बनाईगे तो उसको एक benefit मिलेगा और जो जिसको वो प्यार करती वो मिल जाएगा उसको यह सब पाते मैंने उस वो recording मैंने करी और वो recording मैंने उस लड़की को सुनाई कि भाई देखो तो ये तुम्हारा निकल क्या है, तुमने तो मुझे आदा मुसल्मान बना दिया, मेरा नाम भी शेज कर दिया तुमने, तब उस लड़की ने मेरा फोन उठाना बंद किया, दिरे दिरे चीजे खतम हुई, और मेरी मम्मी बाप, नहीं घर बचा नहीं ना, अच्छा और भी क किसी भी लड़की के चक्कर में ये काम ना करें, सीरिस्ती बता रहा हूं कि अगर कोई कहे कि आपको प्यार करती है, और आपको मुसल्मान बनना पड़ेगा, मुझे से शादी करने के लिए तो उससे दूर रहें, पहली चीज मेरा ये था, दूसरा, मेरा तो लाइफ अब स अच्छी लड़की से शादी किया हूं, जिससे मैं भी प्यार करता हूं, वो मुझे से प्यार करती है, मैं लिए बहुत ध्यान रखती ही मेरा, चलो एक अच्छा है कि आपको बार-बार प्यार हो जाता है, ये अच्छी बात है, फिर चार-पार-च्छे बार हुआ है, बश पाई और इस जंजाल से निकल के ये बड़ी बात है, एक मेरी एक रिक्वेस्स मेरी सुन लीजे, मैं आपकी वीडियो के अपने चैनल पर डाल सकता हूं, अब आपसे पूछते, एक महीने के बार, जब भी स्ट्रीम चलेगी, पुराना कुछ वीडियो आपका मैं अपने च टीम होती है, उसके एक महीने तक आप वीडियो नहीं दालियेगा, जब तक वो क्रॉप करके मैं एक टीम बना रहा हूं, वो कुछ क्रॉप करके इस चैनल पर डालेंगे, एक महीने के बाद आप अपने चैनल पर डाल सकते हूं, ताके इस चैनल की रीच भी बडाना है, और लिएगा, एक महीने के बाद डालना, क्योंकि वो सब अभी मैं अपने चैनल पर अपलोड करने वाला हूं, ठीके जितने लोग देख रहे हैं, बहुत सारे लोग डालते हैं बिना आपके पर्मीशन गें, वो कैसे डाल रहे हैं, हाँ मैं बता रहा हूं कि मैंने अभी यहां पर हिदायत दे दी हैं, तो बहुत से लोग नहीं डाल रहे हैं, अगर कोई इतना बोलने के बाद भी डालेगा, तो मैं समझता हूं कि वो इस मोमेंट के खिलाफ है, और वो नहीं चाहता है कि यह चैनल ग्रो हो, तो ऐसा ना करें, मैं नहीं चाहता हूं स्ट्राइक दूँ तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है कि एक मैंने के, मैं तुम्हारी बात नहीं कर रहा है, और मैं जो डालते हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूं, कि आप लोग एक मैंने के बात डालिए, क्योंकि इस चैनल को ग्रो करना है, तो इधर पर वीडियो सानी जरूरी है, वरना क्या ह होता है कि आज स्ट्रीम हुई, दुसे दिन जो है, वहाँ पर क्लिप्स जो है, अल्रेडी लग जाती है, तो ये चैनल पर फिर कोई देखता नहीं है, है ना, एक मैने के बात डालिए, जिसको भी डालना है, ठीक है सार, बहुत बहुत धन्यवाद, आप बहुत मैनत कर रहे है कि कोई बड़ा, घहर का बड़ा जो है, वो आज कल यूट्यूब के बात कर रहे है, उनको विल्कुल भी वो नहीं है, पर वो बहुत अच्छे से समझाते हैं, बहुत अच्छे बैक्ती है, परस्नली बहुत मैं उनको लाइक करता हूँ, ठैंक यू, सो मच आप लोग बह आमस्ट अबस्टा को विल्का इंक यू, अजय। को वे, नामस्ट ने जो आप बहुत आप लोग् जो झाल